नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि meen राशि वाले जातकों का जनवरी 2024 के महीने में आपको अपने लाइफ में क्या-क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि जनवरी 2024 में meen राशि वाले जातकों की जो कुंडली है तो कौन-कौन से ग्रह किस-किस भाव में विराजमान हैं। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कि आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका प्रेम प्यार वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा और आपका व्यापार, नौकरी इत्यादि कैसे रहेंगे। इन सब चीज़ों के बारे में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि meen राशि वाले जातकों के आपके लग्न में ही राहु देव विराजमान हैं। सेकंड हाउस में मेष राशि के साथ देवगुरु विराजमान हैं और आपके सेवन्थ हाउस में कन्या राशि के साथ केतु विराजमान है। नाइन्थ हाउस में वृश्चिक राशि के साथ बुध और शुक्र ग्रह विराजमान हैं और आपके टेंथ हाउस में धनु राशि के साथ सूर्य मंगल और आपके ट्वेल्थ हाउस में कुंभ राशि के साथ शनिदेव विराजमान हैं। तो बता दें दोस्तों कि आपका जनवरी 2024 में जो आपका स्वास्थ्य है तो स्वास्थ्य तो अच्छा रहेगा, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं रहेगी, लेकिन यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। आप अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, साथ ही देर रात तक काम करने वाले हैं। बात की जाए आपके पारिवारिक जीवन के बारे में तो यहाँ पर पारिवारिक जीवन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आप अपने परिवार वालों को सपोर्ट करेंगे, सहायता करेंगे और धन भी बचाएंगे। बात की जाए कि आपका प्रेम प्यार कैसा रहेगा जनवरी 2024 में, तो यहाँ पर जो प्रेम प्यार है तो सामान्य स्थिति में रहेगा। जैसे कि जो आपके पार्टनर हैं तो लड़ाई झगड़ा तो रहेगा, वाद विवाद रहेगा, लेकिन ब्रेकअप नहीं होगा। मतलब बीच बीच में लड़ाई होगी, गुस्सा आएगा तो लड़ाई करेंगे, लेकिन फिर शांत हो जाएंगे। जैसे बच्चे हरकत करते हैं कि साथ लड़ेंगे, फिर एक टाइम के बाद फिर से एक साथ हो जाएंगे, तो ऐसे सिचुएशन आप दोनों के बीच में देखा जाएगा, आपके पार्टनर के अंदर देखा जाएगा और आपके भी अंदर देखा जाएगा। लेकिन यहाँ पर ब्रेकअप का चांस तो नहीं रहेगा, थोड़ा सा उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। बात की जाए आपके संतान योग के बारे में तो दोस्तों बता दें कि जनवरी का महीना आपके लिए सही नहीं है। यहाँ पर आपको संतान से जुड़ी कोई भी खुशखबरी की प्राप्ति नहीं होगी।
पढ़ाई भी इतना अच्छा नहीं रहने वाला है। तो यहाँ पर पढ़ाई से संबंधित इतना थोड़ा सा आपका फोकस नहीं रहेगा। बात की जाए आपका जो वैवाहिक जीवन है तो वो कैसा रहेगा, तो दोस्तों बता दें कि आपके वैवाहिक जीवन भी इतना अच्छा नहीं रहेगा। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े देखने को मिलेंगे, वाद विवाद रहेंगे। व्यापार की बात की जाए तो यहाँ पर व्यापार से आपको अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। तो जनवरी के महीने में आपका जो व्यापार रहेगा तो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। अब बात की जाए कि आपकी नौकरी की स्थितियाँ कैसी रहेंगी, तो आपको नौकरी से अच्छा सपोर्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर नई नौकरी की संभावना देखी जा रही है। अगर आप प्रयास करते हैं तो आपको नई नौकरी आसानी से मिल जाएगा और आपको नौकरी में अच्छे बदलाव भी देखने को मिलेगा। मतलब कुल मिला के आपको नौकरी में सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं कि आपका भाग्य कैसा रहेगा, तो भाग संबंधित आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। यहाँ पर आप जो चाहते हैं तो आपको अच्छा मिलेगा, अच्छा धन लाभ देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी स्थिति में आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा और आपको विदेश से भी लाभ देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं से आपको विदेश से पैसा मिलेगा या फिर आप विदेश में जाकर काम करते हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको विदेश से अच्छा लाभ देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप धन संचित में भी कामयाब रहेंगे, अच्छे सक्षम रहेंगे।
दोस्तों, मीन राशि वाले जो जातक हैं, आप देखेंगे कि जनवरी के महीने में आपको थोड़ा सा नींद से जुड़े समस्या हो सकती हैं, या फिर आपको नींद लेट आए या फिर नींद ना ही आए, इतनी थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिलेगी, बाकी ज़्यादा कोई समस्या नहीं होगी। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।